वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ।
नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल shivaago.com पर स्वागत है। और इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं नीलम रत्न के बारे में कि किसे पहनना चाहिए, किसे नहीं पहनना चाहिए। राशि की भी बात कर रहे हैं और किस स्थिति में पहनना चाहिए उसकी भी बात कर रहे हैं। Shivaago.com से आपको जेन्युइन, ऑथेंटिक, सर्टिफाइड और अभिमंत्रित भी आपको प्राप्त हो जाएगा। और इनफैक्ट shivaago.com पे बहुत सारे जो रत्न हैं रैंडमली दो दो लैब से टेस्ट कराए जाते हैं, जैसे बॉम्बे का लैब है या कहीं और का लैब है। तो हमारे सेटिस्फेक्शन के लिए होता है कि हमसे लेने वाले लोग को जो सामान है वो गलत नहीं पहुँचे, ये हमारी सुविधा के लिए होता है। तो भाई कौन पहने कौन नहीं पहने और सावधानी क्या बरतनी है, राशि के हिसाब से भी हम आपको बताएंगे ही। देखिए, शनि का रत्न नीलम बहुत ही ताकतवर होता है। ये रत्न जिसे सूट कर जाए उसे रातों रात मालामाल बना सकता है, लेकिन अगर ये किसी को सूट ना करे तो उसे संगा-, कंगाल करने में भी देर नहीं लगाता है। इसलिए शनि देव के इस रत्न को धारण करने से पहले विशेष बातों पर ध्यान देना चाहिए। तो राशि तो हम बताएंगे और विशेष जो बातें हैं वो भी ध्यान, आप ध्यान में रखने वाली बात है। जैसे कि नीलम धारण करने के पश्चात प्रत्येक शनिवार और शनि नक्षत्रों में अन्नदान जरूर करना चाहिए। शनिवार के दिन मांस मदिरा का त्याग कर देना चाहिए। विकलांगों जितने भी लोग हैं उनके प्रति आप सेवा भाव रखें। घर में जितने भी वृद्ध व्यक्ति हैं, वृद्ध व्यक्ति की आप मदद कीजिए, आदरपूर्ण व्यवहार कीजिए। प्रत्येक माह के शुक्ल पक्ष के दूसरे शनिवार को रत्न को आप दूध, घी, गंगा जल, तिल और मिश्रित, अ, जो जल होते हैं उससे आप उसको मतलब उसको संचार कीजिए, उससे आपको बेनिफिट होगा, उसमें जो रत्न की जो ताकत है वो बढ़ती है। अब किसे पहनना चाहिए? देखिए, यदि कुंडली में शनि शुभ भाव में विराजमान हो या फिर वृषभ या तुला का जातक हो, तब शनि कारक ग्रह बनकर अपनी दशा के बुरे की बजाय सामान्य अथवा अच्छा फल देते हैं। और कई बार वृषभ या तुला लग्न के जातक की कुंडली में शनि अस्त, वक्री, नीच, कम अंश आदि होने के कारण शुभ फल देने में सक्षम नहीं होते हैं। इसलिए ऐसी अवस्था में शनि को मजबूत करने के लिए नीलम धारण करना श्रेयस्कर होता है। मेष राशि का जहाँ तक सवाल है तो मैं देखिए, कोई भी रत्न आप धारण कीजिए, शनि खास, अ, नीलम खास करके, तो उसमें आपको एस्ट्रोलॉजर का जो, अ, अ, ज्ञान है उसका इस्तेमाल करना चाहिए आपको। और जो परफेक्ट एस्ट्रोलॉजर है उनके पास जाके आपको अपनी हॉरोस्कोप दिखानी चाहिए कि आपको पहनना चाहिए या नहीं पहनना चाहिए, खास करके नीलम। मेष राशि के जातकों को नीलम रत्न धारण नहीं करना चाहिए, पर किसी किसी परिस्थिति में एस्ट्रोलॉजर उन्हें धारण करने के लिए बोलते हैं।
मेष राशि का स्वामी मंगल ग्रह है और नीलम शनि का रत्न है। इन दोनों ग्रहों के आपसी संबंध अच्छे नहीं है, इसलिए मेष राशि के जातकों को नीलम रत्न धारण करना उन्हें मुश्किल में डाल सकता है, इसलिए मना किया जाता है। पर कुछ एस्ट्रोलॉजर मेष राशि वाले को पहनाते हैं। वृषभ राशि के जातक बिना किसी संदेह के नीलम रत्न धारण कर सकते हैं, पर कब पहनना है, कैसे पहनना है, ये आप अपने एस्ट्रोलॉजर से पूछेंगे तो आपको बताएंगे। वृषभ का स्वामी ग्रह शुक्र है और इसके शनि के साथ अच्छे संबंध हैं, अतः वृषभ राशि के जातकों के जीवन में नीलम रत्न खुशियां, समृद्धि और गुड लक ला सकता है। फिर है मिथुन राशि। बुध और शनि की आपस में बनती नहीं है, इसलिए बुध की राशि मिथुन को नीलम रत्न धारण करने से फायदे की जगह नुकसान हो सकते हैं। तो बेहतर होगा कि आप बिल्कुल एस्ट्रोलॉजर से पूछें, क्योंकि नीलम जो है, नीलम रत्न जो है, उसकी सबसे बड़ी बात है किसी कोई भी धारण नहीं कर सकता है। कुंडली में शनि के कुछ निश्चित स्थान होने पर ही नीलम रत्न पहनने से फायदे होते हैं। जैसे मेष वृषभ बिला, मेष वृषभ तुला और वृश्चिक लग्न वाले अगर नीलम को धारण करते तो उनको भाग्योदय होता है। चौथे, पांचवें, दसवें और ग्यारहवें भाव में शनि हो तो नीलम पहनना चाहिए। शनि छठे आठवें भाव के स्वामी के साथ बैठा हो या स्वयं ही छठे आठवें भाव में बैठा हो तो नीलम रत्न आप धारण कर सकते हैं। शनि मकर और कुंभ राशि का स्वामी है, तो इनमें से दोनों राशियों अगर शुभ भाव में बैठी हों तो आप नीलम धारण कर सकते हैं, लेकिन अगर दोनों में से कोई भी राशि अशुभ भाव में हो तो फिर आपको नीलम नहीं पहनना चाहिए। तो काफ़ी चीज़ें हैं जो ध्यान रखना पड़ता है, और ये आपके, आपके जो एस्ट्रोलॉजर होंगे, जो पंडित जी होंगे, बिल्कुल बताएंगे। अभी जैसे कर्क राशि है तो चंद्रमा और शनि के बीच में हमेशा द्वंद्व रहता है, इसलिए इस राशि के जातक को नीलम रत्न धारण नहीं करना चाहिए। पर एस्ट्रोलॉजर जब पूरा हॉरोस्कोप की जब जांच पड़ताल करते हैं, पूरा अंदर तक जाते हैं, तो उन्हें समझ में आ जाता है कि भाई इन्हें देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। सिंह राशि का सवाल है तो सिंह राशि का स्वामी ग्रह सूर्य है, तो शनि और सूर्य के बुरे संबंध होने के कारण नीलम रत्न सिंह राशि के जातकों के लिए अच्छा नहीं होता है। तो ये रत्न आपके जीवन में दुर्भाग्य भी ला सकता है। कन्या राशि की यदि बात करें तो कन्या राशि के लोगों को नीलम रत्न धारण करने से ना तो ज़्यादा फायदा होता है और ना ही ज़्यादा नुकसान होता है। तो आप चाहें तो रत्न धारण करें, ना चाहें तो ना करें। शनि की साढ़े साती में नीलम धारण करना लाभदायक होता है। शनि की दशा अंतर्दशा में भी नीलम धारण करना लाभदायक होता है, मैं जनरल बता रहा हूँ। शनि की सूर्य से युति हो, वो सूर्य की राशि में हो या उससे दृष्ट हो तो भी नीलम पहनना चाहिए। कुंडली में शनि मेष राशि में स्थित हो तो भी नीलम पहनना चाहिए। कुंडली में शनि वक्री, अस्तगत या दुर्बल अथवा नीच का हो तो भी आप नीलम धारण कर सकते हैं। और जिसकी कुंडली में शनि प्रमुख हो अथवा प्रमुख स्थान में हो तो भी आप नीलम धारण कर सकते हैं।
तो फिर मैंने पूरा डिटेल ही आपको बता रहा हूँ, क्योंकि ये चमत्कारिक पत्थर है। कई बार वृष और तुला लग्न के जातक की कुंडली में शनि अस्त्र वक्री नीच कम और अंश कम अंश होने के पे शुभ फल देने में सक्षम नहीं होते, तो इसे पहना जाता है मजबूत करने के लिए शनि को। तीन से छह रत्ती के नीलम सवर्ण या फिर पंच धातु में जड़वा कर शनिवार के दिन दाएं हाथ की मध्यमा उंगली में पहने, लोग चांदी में पहनते हैं, तो आप भी चांदी में पहन सकते हो। अब जैसे तुला राशि वाले हैं तो शुक्र और शनि के बीच में शुभ संबंध होने के कारण इस राशि के जातक नीलम रत्न धारण कर सकते हैं। ज़्यादा लाभ के लिए आप नीलम रत्न को मतलब डायमंड या पन्ना के साथ धारण कर सकते हैं, पर पन्ना जनरली ज्योतिष लोग अवॉइड करते हैं, बहुत दफ़ा पन्ना को नहीं पहनने देते हैं नीलम के साथ में, तो आपको आपके ज्योतिष करेक्ट सलाह देंगे। वृश्चिक राशि है तो वृश्चिक राशि के स्वामी ग्रह शनि है, लेकिन आप नीलम रत्न तभी धारण करें जब आपकी कुंडली में शनि पांचवें, नौवें या दसवें स्थान में बैठा हो। फिर धनु, गुरु की राशि है धनु, और गुरु और शनि के बीच में शत्रुता का संबंध है, तो धनु राशि के जातकों को नीलम रत्न धारण नहीं करना चाहिए। मकर राशि के जातकों के लिए नीलम रत्न जितना शुभ कोई और रत्न हो ही नहीं सकता है। मकर राशि का स्वामी शनि है और इस राशि के जातक बिना किसी झिझक के नीलम रत्न धारण कर सकते हैं ज्योतिष की सलाह पर। कुंभ राशि है तो कुंभ राशि के स्वामी शनि है और नीलम रत्न कुंभ राशि के जातकों में गुड लक लेकर आता है। फिर है मीन राशि, तो गुरु की राशि मीन और गुरु और शनि के बीच, तो इसलिए मीन राशि के जातक नीलम नहीं धारण करें। पर फिर भी मैं वाप-, वापस कह रहा हूँ, यदि आपका पहनने का मन करे, क्योंकि सब चमत्कारिक पत्थर है, तो बिल्कुल एस्ट्रोलॉजर, एस्ट्रोलॉजर के पास जाएं, और नहीं तो आप हमारे SHIVAAGO एस्ट्रोलॉजी पे यहाँ पे नंबर लिखे हुए हैं, आप वहाँ पे फ़ोन करके पूछ लें ज्योतिष से, जो हमारे जो ज्योतिष हैं उनसे आप सलाह मशवरा कर सकते हैं।
तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।